राजस्थान प्रदेश congress का फोकस अब निष्क्रिय और लापरवाह congress नेताओं पर बना हुआ है। कमेटी के बड़े नेताओं ने निष्क्रिय और लापरवाह नेताओं का रिपोर्ट कार्ड तैयार करने का काम शुरू कर दिया है। ऐसे में पीसीसी से लेकर डीसीसी और ब्लॉक congress कमेटी पदाधिकारी की परफॉर्मेंस रिपोर्ट तैयार की गई है। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the Nagari news, जिसमें उन पदाधिकारियों पर पार्टी की ओर से कार्रवाई की जा सकती है जो विधानसभा और लोकसभा चुनाव में निष्क्रिय और लापरवाह रहे हैं। वहीं पर परिणामों के बाद जब संगठन में फेरबदल होगा तब बेस्ट काम करने वालों का प्रमोशन होगा और निष्क्रिय रहने वालों की छुट्टी हो सकती है। राजस्थान में congress विधानसभा चुनाव हारने के बाद से ही सदमे में चल रही है। यही वजह है कि लोकसभा चुनाव में congress ने एड़ी से चोटी तक का जोर लगा रखा है। पार्टी के आला नेताओं ने congress सुप्रीमो सोनिया गांधी को प्रदेश संगठन की मजबूती पर फोकस करने का सुझाव दिया है, जहां से सहमति भी मिल गई है। सूत्रों की माने तो संगठन की मजबूती के बाद बतौर विपक्ष की भूमिका में राजस्थान में अपना प्रभाव दिखा पाएंगे। संगठन की सक्रिय और मजबूती के लिए congress निष्क्रिय पदाधिकारी की छुट्टी करने का फैसला कर सकती है। वहीं पार्टी के निर्देश पर बेहतर काम करने वालों को प्रमोशन भी देगी। पीसीसी संगठन महासचिव ललित तूनवाल ने बाकायदा ईमेल के जरिए तमाम पदाधिकारियों से एक फॉर्मेट में सूचना मांगी थी, जिसमें पद मिलने से लेकर अब तक संबंधित तमाम गतिविधियों की सबूतों सहित डिटेल मांगी गई, जिसमें पूछा गया था कि किस किस नेता ने सौंपी गई जिम्मेदारी को बखूबी निभाया है और किस किस ने कन्नी काटी है।
काम करने वालों का और जो काम कम कर रहे हैं या ज़्यादा कर रहे हैं, जो काम अच्छा कर रहे हैं उनको रिवार्ड देने की हमारी एक सोच भी रहती है, उनको आगे बढ़ा जाए, संगठन में आगे मौके दिए जाए और इसकी निरंतर समीक्षा होती है। अभी चुनाव थे लगभग छः महीने से, जब लोकसभा और विधानसभा चुनाव थे उसके तुरंत बाद में हमने ये प्रक्रिया शुरू कर दी है और इसके तहत पूरे मंडल से लेकर ब्लॉक और प्रदेश कार्यकारिणी में जो लोगों ने अच्छा काम किया है, बेहतरीन काम किया है, उन लोगों को प्रमोशन और उन लोगों को प्राइज देने की एक जो मंशा रहती है।
पीसीसी पदाधिकारी, जिला अध्यक्ष, ब्लॉक अध्यक्ष और मंडल अध्यक्षों से फिलहाल यह जानकारी मांगी गई है। यानी करीब एक हजार के आसपास पदाधिकारियों की कार्यशैली की डिटेल जुटाई गई है। यानी लापरवाह और निष्क्रिय नेताओं का पूरा बायोडेटा तैयार कर लिया गया है। पार्टी का साफ-साफ कहना है कि जिन पदाधिकारियों ने अपनी ड्यूटी नहीं निभाई उन पर तुरंत प्रभाव से एक्शन होगा और जिन पदाधिकारियों ने अच्छा काम किया है तो वे प्रमोशन के हकदार हैं। पार्टी अच्छे काम करने वाले नेताओं को अहम पोस्ट देगी। बस अब इंतजार है तो केवल 4 जून का, जब लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे आएंगे। इसमें भी अब देखने वाली बात ये होगी कि पार्टी द्वारा नेताओं के रिपोर्ट कार्ड पर क्या कार्रवाई होती है या फिर ये केवल लापरवाह नेताओं को डराने का काम होगा। जयपुर से the Nagari media के लिए संदीप अग्रवाल की रिपोर्ट।